अब Tejashwi Yadav बुरी तरीके से फंस गए हैं। अभी वो करेंगे तो क्या करेंगे, सोच रहे हैं कि अब हम क्या करें, अपने किस किस नेता को समझाएं कि Nitish Kumar के खिलाफ ना बोले, Nitish Kumar को परेशानियों में ना डाले, किस किस नेता को मना करें। अब इस आप बात को आप समझिए कि चंद्रशेखर के इस बयान के बाद जिस तरीके से राजनीतिक हलचल हुई है, Bihar ही नहीं बल्कि पूरे देश में राजनीतिक माहौल गरमाया हुआ है। बीजेपी पूरी तरीके से नीतीश सरकार पर हमलावर है और अब Nitish Kumar ये प्रयास कर रहे हैं कि चंद्रशेखर यादव को शिक्षा मंत्री के पद से हटा दिया जाए। लेकिन सवाल ये उठता है कि Tejashwi Yadav राजी होंगे तब ना। अब सबसे फायदा किसको होगा? चंद्रशेखर के इस बयान के बाद सबसे ज़्यादा किसी को फायदा हुआ है तो वो फायदा हुआ है सुधाकर सिंह को। जी हाँ, क्योंकि सुधाकर सिंह अब ये कहेंगे कि हमको राजद से निकालेंगे आप तो उसके पहले चंद्रशेखर यादव को आप शिक्षा मंत्री के पद से हटाइए, विजय मंडल को राजद से निकालिए। किस किस से बगावत करेंगे Tejashwi Yadav? अपने किस किस नेता से बगावत करेंगे? क्या चंद्रशेखर को भी राजद से निकालेंगे? क्या विजय मंडल को भी राजद से निकालेंगे? क्या सुधाकर सिंह को भी राजद से निकालेंगे? इतने सारे विरोध शुरू हो गए हैं, इतने सारे नेता जो हैं वो Nitish Kumar का विरोध करने लगे हैं कि अब Tejashwi Yadav परेशान हो गए हैं, करे तो क्या करे। क्या वाकई में ये सब कुछ Lalu Yadav और Tejashwi Yadav के इशारे पर हो रहा है? क्योंकि अगर उनके रहते इस तरीके का बयानबाजी हो रहा है और उनके लाख समझाने के बाद भी उनके सारे नेता इस तरीके का बयानबाजी कर रहे हैं तो वो बहुत ही निंदनीय है। और आप इस बात को समझिए कि Bihar में महागठबंधन की सरकार है और जब से सरकार बनी है तब से इसी तरीके का मतभेद चल रहा है। कभी राजद जेडीयू के ऊपर हमला करती है तो कभी जेडीयू राजद के ऊपर हमला करती है। अब देखिए, सुधाकर सिंह का प्रकरण अभी शांत हुआ ही नहीं था कि विजय मंडल शुरू हुए। विजय मंडल का प्रकरण अभी शांत होता ही तब तक चंद्रशेखर का प्रकरण हाई लेवल पर है और बीजेपी पूरी तरीके से नीतीश सरकार पर हमलावर है कि Nitish Kumar जानबूझकर रामायण पर और रामचरितमानस पर इस तरीके का बयान दिलवा रहे हैं अपने मंत्री से। लेकिन Nitish Kumar ये कह रहे हैं कि हम ये ऐसा नहीं करवा रहे हैं, बल्कि शिक्षा मंत्री का ये अपना पर्सनल विचार है, व्यक्ति उनका अपना खुद का ये विचार है, लेकिन फिर भी बीजेपी नीतीश सरकार पर हमले कर रही है और इन सभी चीज़ों से अब नीतीश और तेजस्वी के बीच में दरार पड़ने लगा है। Nitish Kumar Tejashwi Yadav से कह कह के थक गए हैं कि अपने मंत्रियों को समझाइए, अपने विधायकों को समझाइए, इस तरीके का बयानबाजी बिल्कुल सही नहीं है। हम तो आपको 25 के लिए प्रेजेंट कर चुके हैं, 24 की तैयारी हम लोग कर रहे हैं, लेकिन 24 से पहले इस तरीके का बयान बिल्कुल अशोभनीय है। और चंद्रशेखर कह रहे हैं कि हम माफ़ी तो मांगेंगे ही नहीं, चाहे कुछ भी हो जाए, कोई भी सामने मेरे आ जाए, लेकिन मैं माफ़ी नहीं मांगूंगा। कल आपने देखा किस तरीके से जगदानंद सिंह भी चंद्रशेखर के, Bihar के शिक्षा मंत्री के पक्ष में आ गए। उन्होंने कहा कि इन्होंने गलत क्या कह दिया, सही है। और फिर शिवानंद तिवारी, राजद के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष शिवानंद तिवारी ने क्या कहा कि नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है, इनको माफ़ी मांग लेनी चाहिए। लेकिन चंद्रशेखर जो है वो माफ़ी मांगने के मूड में नहीं है। वो कह रहे हैं कि मैं माफ़ी नहीं मांगूंगा चाहे कोई भी कुछ कह दे। तो आप समझिए कि Bihar के शिक्षा मंत्री का इस तरीके का बयान और उसके बाद पूरा देश का राजनीति जो है वो गर्म हो चुका है। भाजपा जो है, भाजपा ही नहीं बल्कि सारी पार्टियां अपनी प्रतिक्रिया दे रही है और वो कह रही है कि Bihar के शिक्षा मंत्री माफी मांग ले, रामचरितमानस पर इस तरह की टिप्पणी बिल्कुल अशोभनीय है, बिल्कुल गलत है। लेकिन वो कह रहे हैं कि मैं माफी नहीं मांगूंगा चाहे कुछ भी हो जाए। तो अब देखने वाली बात यह है कि महागठबंधन ऐसे चलेगा क्या? क्या Nitish Kumar ये बर्दाश्त करेंगे? जब एनडीए में थे तो भाजपा उनके ऊपर बयानबाजी कर रही थी, जब महागठबंधन में आए तो राजद उनके ऊपर हमलावर है। अब Nitish Kumar परेशान हो गए हैं कि जाए तो जाए कहाँ, एनडीए में जा रहे हैं तो बीजेपी इस तरीके के हमला कर रही है और इनके साथ आ रहे हैं तो ये हमले कर रहे हैं। अब दिक्कत है। अब देखिए खुलकर सभी लोग इसका विरोध कर रहे हैं, उपेंद्र कुशवाहा हो, ललन सिंह हो, अशोक चौधरी हो और उसके बाद नीरज कुमार हो, सभी लोग इसका विरोध कर रहे हैं और शिक्षा मंत्री को कह रहे हैं कि आप माफ़ी मांग लीजिए, लेकिन शिक्षा मंत्री कह रहे हैं कि आप माफ़ी नहीं मांगेंगे। अब देखने वाली बात यह है कि क्या महागठबंधन मजबूत रहेगा या नहीं। बहरहाल बने रहे हमारे साथ और देखते रहते India Top.